नमस्कार, आप देख रहे हैं Star City News. में इस वक्त मौजूद हूँ लक्ष्मी नगर विधानसभा में। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं Amit Bharti जी, जो कि शकरपुर ब्लॉक कांग्रेस कमेटी के महासचिव है। आइए इनसे बात करते हैं। सर, पहले आप अपने एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दीजिए।
जी, मेरा नाम Amit Bharti है और मैं बाई बर्थ शकरपुर से ही हूँ। मेरे दादाजी स्वर्गीय जगराम जी जो थे वो एक वरिष्ठ समाज सेवी रहे इस क्षेत्र के और कांग्रेस के विभिन्न विभिन्न पदों पर रहे। स्वर्गीय एच के भगत जी के साथ जिन्होंने कंधे से कंधा मिलाकर इस क्षेत्र के विकास के लिए काम किया है, आज उसी को आधार मानते हुए, उनके ही आदर्शों पर चलते हुए हम भी आज समाज सेवा में थोड़ा सा अपनी भूमिका निभाते हैं।
अमित जी, अब जैसे चुनाव का इस समय माहौल बना हुआ नगर निगम मिशन 2022, कैसे तैयारी चल रही है कांग्रेस की इस समय?
देखिए, कांग्रेस की अपनी एक बहुत अच्छी तैयारी इस समय चल रही है और कांग्रेस इस समय जो है अटैकिंग मोड पे है। भारत जोड़ो यात्रा जो राहुल जी कर रहे हैं इस समय, वो देश को जोड़ने का काम कर रहे हैं और जनता उनके साथ जुड़ भी रही है इस समय। और जहाँ तक नगर निगम चुनाव का सवाल है तो मैं चाहता हूं कि कांग्रेस, हमारा मानना है कि कांग्रेस इस बार वापसी ज़रूर करेगी कहीं ना कहीं।
क्या राहुल गांधी जी के सर फेस को लगता है कि दिल्ली नगर निगम में कुछ इसका प्रभाव पड़ेगा?
बिल्कुल प्रभाव पड़ेगा राहुल गांधी जी की भारत जोड़ो यात्रा का, क्योंकि आम जन से जिस तरीके से वो मिल रहे हैं, शायद ही कोई इतना बड़ा नेता आम जन से के बीच पहुंचा हो। और जो हमारे प्रदेश अध्यक्ष हैं अनिल चौधरी जी, वो भी ज़मीनी लेवल पे खुद कार्यवाही कर रहे हैं इस चुनाव को लेकर।
ओके सर, इस समय जैसे हम मौजूद हैं आपके शकरपुर ब्लॉक में, यहाँ के बेसिक क्या हालात हैं आज के?
देखिए, बेसिक हालात मैं नगर निगम के हिसाब से अगर बताऊं तो यहाँ की जो सफाई व्यवस्था है या निगम से संबंधित जो भी काम होते हैं वो एकदम चरमराए हुए हैं। कोई कर्मचारी काम करने को तैयारी नहीं है नगर निगम का, क्योंकि भाजपा ने इतना भ्रष्टाचार निगम के अंदर किया हुआ है पंद्रह साल से, जिसे ख़त्म करना आने वाली सरकार को बड़ा ही मुश्किल कार्य होगा, वो धीरे धीरे ही ख़त्म होगा।
तो कांग्रेस क्या इस गढ़ को ख़त्म कर पाएगी सर इस बार चुनाव में?
देखिए, प्रयास है, कांग्रेस अपना पूरा प्रयास कर रही है कांग्रेस कि भाजपा ने जो पंद्रह साल से आतंक जो एमसीडी में मचाया हुआ है वो आतंक को ख़त्म किया जाए और जनता को जैसे शीला दीक्षित जी का एक सपना था, चमकती हुई दिल्ली का सपना, उस सपने को साकार करने के लिए कांग्रेस एक बार से फिर मैदान में आएगी और मेरा मानना है कि कांग्रेस इस बार वापसी करेगी अपनी।
जी सर। सर, शकरपुर आपको जो यहाँ का ब्लॉक है, लगातार यहाँ से भारतीय जनता पार्टी का ही पार्षद रहा, क्या इस गढ़ को इस बार तोड़ेंगे आप सर?
बिल्कुल 101% तोड़ेंगे, क्योंकि जनता जो है त्रस्त हो चुकी है भाजपा से और आम आदमी पार्टी के झूठे वादों से त्रस्त हो चुकी है जनता, इसलिए कांग्रेस इस बार चुनाव में जरूर वापसी करेगी।
अच्छा, आपके सर जो भी सोशल एक्टिविटीज़ हैं जैसे लोगों के बीच में काफ़ी आप जैसे पुराने जुड़े हुए हैं सामाजिक कार्यों से भी, तो किस किस तरह की आपकी भूमिका रहती है सर लोगों के बीच?
देखिए, समाज सेवा में हमारी जो भूमिका रहती है, सबसे पहले तो मैं शुरुआत करता हूँ अपनी रामलीला कमेटी से ही कि यहाँ रामलीला कमेटी में मैं लगभग दस साल तक कोषाध्यक्ष रहा। बचपन से ही, आठ साल की उम्र से ही इस रामलीला के मंच से जुड़ा रहा। उसके बाद जो है अपने आर डब्ल्यू ए में मैं संगठन सचिव के पद पर हूँ, जिसके माध्यम से हम जो भी हमसे कार्य हो सकता है उस कार्य को हम करते हैं लोगों के लिए।
तो सर चुनाव की तैयारी चल रही है पूरी आपकी?
बिल्कुल एक सौ एक परसेंट तैयारी है और यदि ईश्वर ने चाहा, भगवान ने मौका दिया और मेरे दादाजी का आशीर्वाद मेरे साथ रहा तो अवश्य ही कांग्रेस पार्टी मुझे टिकट देगी और मैं प्रयासरत रहूँगा कि मैं ही चुनाव जीतूं।
तो सर किस तरह का परफॉर्मेंस देखा जा रहा है मैदान में?
मैदान में देखिए, परफॉर्मेंस ये देखा जा रहा है सबसे बड़ा तो कि जो यहाँ पे व्यक्ति पुराने जितने लोग हैं ना, वो आज कांग्रेस के प्रति जाग चुके हैं और हमें वही लोग चाहिए थे कांग्रेस के अंदर।
जी जी। जी जी।
जो हमारे पुराने लोग थे वो सब कांग्रेस के वापस आ चुके हैं हमारे पास।
सर जिस तरह आम आदमी पार्टी भी अपने जो वादे को लेके जो चल रही है कि लैंडफिल को लेके या जो भी उनके मुद्दे हैं, तो लगता नहीं इस बार आम आदमी पार्टी भी कहीं ना कहीं अपना दिल्ली नगर निगम में कब्जा बना, बन, बनाएगी इस बार?
दिल्ली नगर निगम की तो बात छोड़िए, दिल्ली में जो भी वादे अरविंद केजरीवाल जी ने किए थे उन वादों में लगभग लगभग वो फेल रहे हैं और जो शराब नीति उन्होंने लागू करी थी अभी पीछे, वो अरविंद केजरीवाल जी को कहीं ना कहीं झटका ज़रूर देगी।
सर और एक छोटी सी कोई अपील अपनी जनता में आप देना चाहेंगे अमित जी?
मैं तो सिर्फ रिक्वेस्ट करना चाहूँगा अपने क्षेत्र की जनता से कि देखिए, आपका बेटा, आपका भाई इस बार आपके बीच आएगा वोट मांगने के लिए और मुझे उम्मीद एवं आशा है कि मेरे दादाजी के नाम पे जो उन्होंने इस क्षेत्र के लिए विकास किया था, जो उन्होंने अपने प्राणों की आहुति तक दी, बुलडोजर जब इस समय इस क्षेत्र को तोड़ने के लिए आते थे तब वो लोग थे इस क्षेत्र को बचाने वाले, स्वर्गीय एच के भगत जी के साथ में।
जी जी।
तो मैं जानता हूँ कि उनके नाम पे कहीं ना कहीं और जो मैंने इस क्षेत्र के लिए कार्य किए हैं उसके आधार पे जनता मुझे ज़रूर पसंद करेगी इस बार।
ठीक है, धन्यवाद सर। तो यह हमारी सीधी बात Amit Bharti जी से स्टार सिटी के साथ मैं Jitender Gupta.